हेलो दोस्तों, आज का ये दूसरा वीडियो है और इसके पहले वाले भी वीडियो को आप ज़रूर से देखिए जिसमें मैं कंस्टिट्यूएंट कॉलेज के कट ऑफ के बारे में बात किया हूँ। और आज इस वीडियो में मैं फिर से दूसरे वीडियो में बात करने वाला हूँ कि private college का कट ऑफ कितना गया है। तो कट ऑफ रैंक यहाँ पे दिया गया है, कट ऑफ एग्जैक्ट नंबर नहीं दिया गया है, तो रैंक के हिसाब से भी आप अपने आप को वहाँ पे जज कर सकते हैं कि हमको कॉलेज वो मिला है या नहीं मिला है। तो जैसा कि मैं पहले वीडियो अगर बात कर चुका हूँ तो आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं कि आपको रैंक कैसे मैच करना है। तो रैंक आपको मैच करने के लिए आप जितना कॉलेज चुने हैं उतना ही में सिर्फ आपको रैंक मैच करना है। मान लो कि आप पाँच कॉलेज चुने हैं तो पाँच ही कॉलेज में अपना रैंक मैच करना है। जैसे कि private college में मैं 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 अगर बात करूं तो हम आचार्य सुदर्शन बीएड कॉलेज है, उसमें अगर मैं बात करूं तो मान लो कि मैं पहला पहला नंबर पे आचार्य सुदर्शन कॉलेज रैंक किया था और मेरा रैंक है पंद्रह हज़ार छः सौ सात और यहाँ पे हमको अलाउट नहीं हुआ है। तो हमको कोई डरने वाली बात नहीं है क्योंकि यहाँ पे पंद्रह हज़ार छः सौ पाँच तक को ही अलाउट हुआ था, हमारा था पंद्रह हज़ार छः सौ सात। लेकिन अगर हमारा हमारा पंद्रह हज़ार जीरो तीन होता तब हम यहाँ पे LNMU को मेल करेंगे सर हमारा इतना रैंक है लेकिन हमको अलाउट नहीं हुआ। दूसरी बात दूसरी बात सबसे काम की बात यह है कि प्राइवेट जो कॉलेज है उसमें कोई भी रिजर्वेशन नहीं होता, उसमें कोई भी रिजर्वेशन नहीं होता। इसमें सिर्फ और सिर्फ सीएमएल रैंक के आधार पे आपको क्या हुआ, अलाउट हो गया। आपका जो सीएमएल रैंक है उसके आधार पे आपको यहाँ पे अलाउट होगा। private college में कोई रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, इसलिए ना तो यहाँ पे बीसी रैंक आपको देखने के लिए मिलेगा, ईबीसी रैंक देखने के लिए मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ एक रैंक होगा। इसके पहले भी मैं एक कट ऑफ से रिलेटेड वीडियो बताया था जिसमें बताया था कि cutoff जारी हो, जिसमें भी मैं बताया था कि यहाँ पे private college में कोई भी रिजर्वेशन नहीं होता, इसलिए वहाँ पे बस एक ही रैंक होता है। ठीक है, वहाँ पे एससी का बच्चा हो, एसटी का बच्चा हो, ओबीसी का हो, ईडब्ल्यूबी से, मतलब सारे बच्चे एक ही कैटेगरी में वहाँ पे, मतलब वहाँ पे कोई रिजर्वेशन नहीं है। जो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है, कंस्टिट्यूएंट कॉलेज और आ, सिर्फ फुली गवर्नमेंट कॉलेज, उसी में क्या है रिजर्वेशन होता है, इसलिए वहाँ पे कट ऑफ अलग अलग आया है, जैसा कि इसके पहले भी वीडियो में आप लोग देख लिए होंगे। अब यहाँ पे देखिए सबसे ज़्यादा कॉलेज चुनने का फ़ायदा क्या होगा कि बहुत बच्चे का रैंक पचास हज़ार में है, उनको भी कॉलेज क्या हो गया, अलाउट हो गया। देखिए ये कॉलेज बच्चा बहुत ज़्यादा चूज किया हुआ, इसको तैंतालीस हज़ार भी है। तो जो बच्चा मान लीजिए चौवन हज़ार साठ हज़ार रैंक होता था, वो कहता था कॉलेज मिलेगा सर, तो हमने क्या बोला था कि हाँ मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, आप मैक्सिमम college सेलेक्ट कर लीजिए। एक तो बच्चा ऐसा है ना जिसका सत्तासी हज़ार रैंक है, उसको कॉलेज अलाउट हो गया, वो मैं आपको दिखाता हूँ, उसको एट्टी सेवन थाउजेंड रैंक है, वो कहीं पे है इसी में एट्टी सेवन थाउजेंड रैंक है, उसको भी कॉलेज क्या हो गया, अलाउट हो गया। देखिए इस बच्चे का रैंक कितना है, एट्टी सेवन थाउजेंड समथिंग, सतासी हज़ार दो सौ चौहत्तर, तो इसका इसको भी कॉलेज अलाउट हो गया। तो हो सकता है कि अब देखिए आप आप समझ रहे होंगे सर इस कॉलेज ये कैसे अलाउट हो गया, तो इसलिए अलाउट हो गया कि हो सकता है इस इस कॉलेज में बहुत कम बच्चे सेलेक्ट किए होंगे। ठीक है, जब कम बच्चे सेलेक्ट किए होंगे तो इसका कट ऑफ क्या हो गया, बहुत ज़्यादा कम चला गया, मतलब कि कम ही मार्क्स पे इस पर उठा लिया। रैंक तो ज़्यादा रहेगा लेकिन नंबर वाइज पे अगर हम बात करें तो नंबर कम ही है, कम ही नंबर पे यहाँ पे एडमिशन हो गया।
तो एडमिशन जब हो जा रहा है तो इसमें बहुत ज़्यादा आपको सोचने वाली बात नहीं है। देखिए सतासी हज़ार, यहाँ पे भी सतासी हज़ार में है, ठीक है। तो मौलाना मजरुल हक यूनिवर्सिटी है, इसमें तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा पे एडमिशन हो जा रहा है। देखिए यहाँ पे छियासठ हज़ार पे हो जा रहा है। तो एक बार मैं यूनिवर्सिटी वाइज भी बात कर लेता हूँ कि यूनिवर्सिटी वाइज देखिए क्या है कैटेगरी। तो पहला आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी है। तो अब आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी में एक सेंट जेवियर कॉलेज था, तो देखिए ये भी एक private college था, लेकिन ये बड़ा डिमांड में था। तो इसका कट ऑफ कितना गया है मैं थोड़ा देख लेता हूँ। तो इसका कॉलेज देखिए, इसका कट ऑफ मतलब कितना गया है, तो ये दो हज़ार छः सौ इकसठ रैंक तक वाले को अलाउट हुआ है, ठीक है। और कंस्टिट्यूएंट कॉलेज में भी कभी कभी क्या हुआ, दो हज़ार से ज़्यादा बच्चों वाले को अलाउट हो गया है। जैसा कि आप लोग देखेंगे कंस्टिट्यूएंट में भी दो हज़ार से ज़्यादा वाले को अलाउट हो गया होगा। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको वेबसाइट से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है, या फिर जो हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहाँ से पीडीएफ आपको क्या कर लेना, डाउनलोड कर लेना है। और हम आपको फिर से वही कहेंगे कि आपको वही कॉलेज में क्या करना है, कट ऑफ चेक करना है जो आप चॉइस में डाले थे, जो आप क्या कर रहे थे, आप चॉइस में क्या कर रहे थे, डाले थे, जो आप चॉइस में क्या कर रहे थे, डाले थे। तो जो आप चॉइस में डाले थे उसी को आपको क्या होगा, उसी में आपको सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, एडमिशन लेना है। अगर आपको admission sorry sorry cut off check करना, उसी में सिर्फ कट ऑफ चेक करना। आप सारे में चेक करने लगिएगा तो फिर बड़ा गड़बड़ हो जाएगा। जैसे कि अब मान लीजिए कि यहाँ पे एक हम अभी आपको दिखाएं कि अब सतासी हज़ार वाले बच्चों को क्या क्या हुआ, मौलाना मजरुल हक यूनिवर्सिटी में जो है सतासी हज़ार वाले को मान लो अलाउट हो गया। तो सतासी हज़ार वाले रैंक वाले को जब उसमें अलाउट हो गया तो सर आप कहिएगा कि सर हमारा तो पंद्रह हज़ार ही है, लेकिन हमको कॉलेज अलाउट ही नहीं हुआ, वो सतासी हज़ार वाले को कैसे अलाउट हो गया। तो फिर आप आपसे मेरा यही सवाल है कि भैया आप चुने थे क्या वो कॉलेज, ठीक है। आप जितना कॉलेज चुने थे उतने में कोई ऐसा है क्या रैंक जिसमें आपसे कम वाले को अलाउट हो गया, आपको नहीं अलाउट हुआ है? तब आप जो है गिल्टी या lnmu को गलत बोल सकते हैं, ऐसे आप गलत नहीं बोल सकते। बिना मतलब का कमेंट सेक्शन में कमेंट करने लगिएगा, ब्लेम लगाने लगिएगा, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। आपको रैंक कैसे चेक करना है वो मैं आपको बता दिया हूँ कि आपको इस तरह से अपना रैंक चेक करना है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, फिर मैं एक नए वीडियो में मिलता हूँ। अगर आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर से करूँगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।